हेलो दोस्तों, मेरा नाम है प्रिंस और आप देख रहे हैं Educationprince. दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों को फेसबुक पेज के लिए वीडियो एडिट कैसे करते हैं उसके बारे में ऐप भी आप लोगों को बताऊंगा और ख़ुद उसको एडिट भी कैसे करते हैं उसके बारे में भी समझाऊंगा। तो इस वीडियो में बने रहना, लास्ट तक पूरा वीडियो देखना, तब आप फेसबुक पेज के लिए एक अच्छा सा वीडियो एडिट कर सकते हैं। तो वीडियो में लाइक कर देना अगर नहीं किए हो तो। चलते सीधे फ़ोन में।
तो दोस्तों सी, सीधे हम अपने फ़ोन में आ गए हैं और यहाँ पर हम सीधे उस ऐप को सर्च करेंगे। तो सबसे पहले हम उस ऐप को सर्च करते हैं यहाँ पे, तो वाई ओ यू, इसका लिंक डिस्क्रिप्शन में भी दे दूंगा। मैंने नेट नहीं खोल रखा, पहले नेट खोल लेता हूँ, उसके बाद आपको दिखाता हूँ वो कौन सा एप्लीकेशन है जिससे लोग बाग फेसबुक पेज पर अपनी वीडियोज़ अपलोड करते हैं और एडिटिंग करते हैं। तो ये वो एप्लीकेशन है, आप देख लीजिए ध्यान से। ये आपको सर्च करना है प्ले स्टोर पे, मैंने पहले से ही डाउनलोड कर रखा है तो मैं सिंपली इसको ओपन कर लूँगा। आप डाउनलोड कर लेना अगर आपने नहीं किया है तो। फिर क्या करना है कि यहाँ पर हम उस वीडियो को ढूंढेंगे जिसको हम एडिट करना चाहते हैं। जैसे मान के चलिए मैं कोई भी एक वीडियो उठा लेता हूँ जो कि कटआउट में है, तो ये वीडियो मैं नॉर्मली उठा लेता हूँ। स्टेटस है, आप देख सकते हैं ये स्टेटस है, ठीक है। इस वीडियो को अब हम क्या करते हैं, यहाँ पर जाते हैं और सबसे पहले हम इसको क्रॉप के बटन पे जाएंगे। यहाँ देख सकते हैं, स्क्रॉल करेंगे तो क्रॉप दिखेगा। क्रॉप पे जाते हैं और हम इसको इतना से काटेंगे, ठीक है, इतने से काटते हैं, या आप जैसा भी आपको जितना मैनेज हो सके इतना से हम काटते हैं, ठीक है। इतने से काट के यहाँ से बीच से ये फ़र्क हो जाएगा इनमें। फिर यहाँ पर हमको ये देखना है, छोटा हो चुका है थोड़ा सा। उसके बाद यहाँ पर फ्लिप का ऑप्शन है, फ्लिप कर देंगे तो इधर से इधर हो जाएगा, घूम जाएगा। ये देखिए, फ्लिप वाले से आपको ऐसे है तो ऐसे रखना है और ऐसे है तो ऐसे रखना है, मतलब उल्टा सीधा रखना है, ठीक है। उसके बाद यहाँ जाना है, बीजी लिखा हुआ है, आप देख सकते हैं यहाँ पे बीजी लिखा हुआ है, बीजी पे क्लिक करेंगे और उसके बाद आपको क्या करना है कि इसको ऐसे कर सकते हैं। यहाँ पर आप नीचे टेक्स्ट भी लिख सकते हैं, जो ये ब्लैंक साइड नीचे खाली हो गया है, आप देख सकते हैं। इतना लंबा भी कर सकते हैं, आप अपने हिसाब से यहाँ लंबाई रख सकते हैं। जो भी आप पेज पर वीडियोस देखते हैं मूवीज़ की, वो इस टाइप के एप्लीकेशन से ही एडिट की जाती है। ऐसे जैसे यहाँ पर आपको देखने को मिल रहा है, पिक्चर का नाम यहाँ पे लिखते हैं और ऊपर नीचे दोनों लिखकर आप कलर भी यहाँ लगा सकते हैं, जैसा कलर आप रखना चाहते हैं, black colour, red colour, yellow colour, जैसा भी, तो वो सब आप यहाँ पे ऐसे मान के चलिए मैंने ये ले लिया सिंपली। उसके बाद हमको यहाँ टेक्स्ट लिखना है, तो टेक्स्ट पे क्लिक करेंगे तो आप यहाँ पर कोई भी पिक्चर का नाम लिखकर इसको सीधे यहाँ पर सजा सकते हैं। मैं जल्दी जल्दी आप लोगों को समझा रहा हूँ, बाकी आप समझदार तो है ही। तो ये हो गया टेक्स्ट का। उसके बाद आपको क्या करना है इस वीडियो में सुधार, यहाँ पर फिल्टर पे जाना है और फिल्टर थोड़ा सा चेंज कर देना है, ब्राइट वाले या स्टोरी वाले, ब्राइट वाले कर देते हैं। तो ये हो उसके बाद आपको क्या करनी है, आपके पास अगर पिक्चर है, ये तो मैं स्टेटस का दिखा रहा हूँ, अगर आपके पास पिक्चर है तो आपको क्या करना है, यहाँ पे जाना है और स्पीड पे क्लिक करना है। थोड़ी सी स्पीड इसकी हाई कर देनी है ताकि जल्दी जल्दी लोगों को दिखा सकें। ये देखिए,
I don't even care. Who cares?
देखिए वीडियो कितनी अच्छी बन चुकी है और कोई कह नहीं सकता कि ये यूट्यूब की वीडियो उठाई है हमने, इसमें एडिटिंग करी है बहुत ज़्यादा। और उसके बाद जो है आपको रिकॉर्ड करने का ऑप्शन भी मिल जाएगा, अगर आप अपने वॉइस की रिकॉर्ड यहाँ से कर सकते हैं पहले ही। जैसे मैं कुछ भी बोल रहा हूँ तो वो आगे से रिकॉर्ड हो जाएगा। तो ये रिकॉर्ड का ऑप्शन है, रोटेट कर सकते हो, बाकी वॉल्यूम इसमें जूम आउट कर सकते हो, घटा बढ़ा सकते हो। उसके बाद स्टिकर्स हैं यहाँ पे, स्टिकर्स लगा सकते हो, इमोजीस हैं। उसके बाद फ़िल्टर्स हैं, म्यूजिक अलग से लगा सकते हो, कोई भी म्यूजिक इसमें अपने फ़ाइल से भी लगा सकते हो। ये देखिए मेरे पास फ़ाइल की म्यूजिक है। उसके बाद काट भी सकते हो इस वीडियो को इतना इतना। तो दोस्तों आप लोग समझ गए, इस वीडियो को हम सेव करेंगे यहाँ से। यहाँ से आपको देखिए एक हज़ार अस्सी पी में सेव कर लेना इस वीडियो को और उसके बाद फेसबुक पे फेसबुक पे अपलोड करना, कोई भी तरह की इशू नहीं आएगी। बहुत लोगों का सवाल था सर कोई ऐप बताइए, तो दोस्तों ये बहुत जेन्युइन ऐप है, बहुत धांसू ऐप है फेसबुक पेज के लिए। आशा करता हूँ वीडियो अच्छी लगी तो यार वीडियो को लाइक कर देना और चैनल पर नए आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। थैंक यू दोस्तों।